नमस्कार सर, मैं कमलेश पटेल <clears throat> मोरड़ गांव, तालुका पेटलाद, डिस्ट्रिक्ट आनंद, गुजरात से। ये आप देख पा रहे हो, ये सिंगल साइकिल का पौधा, इसका प्लांटेशन डेट है तेईस जून। उसका दो वीडियो पहले भी भेज चुका हूँ मैं, एक एक महीने में। अभी इसको करीब आज होते हैं one thirty six days complete होते हैं। तो ये दो दिन पहले का फ्लावरिंग हो चुका है। ऐसे खेत के अंदर पौधे तीन से चार फ्लावरिंग हुआ है, तो मतलब स्टार्टिंग हुई है। अभी समझो कि छः महीना तो हुआ, पाँच महीना नहीं हुआ, छः महीने की कहाँ बात कर रहे। बस इसमें एक इश्यू यही आएगा कि इसका जो मुझे वज़न मिलना चाहिए, जो रेगुलर सीज़न में मैं जाता हूँ तो 28, 30, 32, 35 मिलता है। इसमें 22, 24 से ऊपर नहीं जाता है। लास्ट ईयर मैंने आपका तीन साइकिल का पौधा लगाया था, डबल प्लस रेवा प्लस, ये डबल प्लस है सिंगल साइकिल का जो <clears throat> स्कीम के अंदर मैंने लगाया था। रिजल्ट अच्छा है काफ़ी। आप बाकी सारे प्लांट हेल्दी देख रहे हो। उसका तना में मैंने तना तीन चार जगह पे मेज़रमेंट किया है, तो 28, 27, 29, 30 इंच तक जाता है। उसका पूरा शेड्यूल आपके हिसाब से मैंने किया हुआ है। नाली पाली जैसा बना के रखा है, नाली पाली नहीं है लेकिन वैसा थोड़ा सिमिलर किया है क्योंकि मेरा पूरा फ्लड है। अभी मुझे बस एक यही करना है कि इसके अंदर मैं कौन सा फर्टिलाइज़र या क्या ट्रीटमेंट चलाऊँ ताकि सारे मेरे हिसाब से दिसंबर एंड तक पूरा मेरा ये जो हज़ार का प्लॉट है पूरा फ्लावरिंग हो जाएगा मेरे हिसाब से। वो थोड़ा प्रॉब्लम भी हुआ था तो उसका भी मैंने ट्रीटमेंट करवाया था। ये पौधा देख सकते हो, ये चला गया है लेकिन बगल वाला अभी निकल गया है। तो वैसे पौधे भी रिकवर हुए हैं। गणेश सर का भी काफ़ी शुक्रिया, उन्होंने भी हेल्प की है। और करीब समझो जहाँ से फ्लावरिंग निकला है उधर से लेके ज़मीन तक की हाइट करीब आठ फुट से ऊपर है। मतलब अच्छा चल रहा है, इतना गर्मी नहीं है फिर भी ये पौधा चला है। समझो अगर रेगुलर सीजन के अंदर आता तो एकदम रिजल्ट बढ़िया मिलता मेरे हिसाब से। तना भी देख सकते हो।